तो माइडिये स्टूरेंट्स मैं हूं मुधिता और आप सभी का स्वागत है मुधिता आएस वारियर्स पर आज हम वर्कशीट 80 सॉल्फ करने वाले हैं और इसमें हम कार्बन और इट्स कंपाउंड इसका रिवीजन करेंगे और को सॉल्फ करेंगे यह वर्कशीट आपकी बाउंड पाल जाते हैं सबसे पहले कार्बन के बारे में कुछ बैसिक चीज़े देख लेते हैं नौन मैटल सिमबल इसका सी होता है का बने मैटला इसका सिमबल सी है वर्सेटाइल ऐलिमेंट है ठीक है यानिकिए बहुत जादा पाया जाता है परसंटेज ओफ ऑफ और्ध thing made up of carbon based compound जितने भी लीविंग थिंग है include human सब carbon and its compound से ही बने हुए है atomic number की हम बात करें तो six होता है ठीक है और configuration की बात करें तो two four यानि की जो carbon है इसके first cell में दो electron and out of cell में four electrons आते हैं यह तो carbon के बारे में basic चीजे हो गई इसके बाद अगर हम carbon के बारे में देखें तो carbon is a tetravalent it does not form ionic bond by either losing four electron और gaining fall for electron it always form bond by sharing electron तो जो carbon है इसके क्या होता है out of most cell में 4 electron होते मैंने भी बता है इसके out of most cell में 4 electron होते हैं तो ना तो यह electron lose करता है और ना ही gain करता है in fact यह क्या करता है शेयर करता है ठीक है share करता है तो इसलिए covalent bond बनाता है और इसको हम क्या बोलते हैं वर्सेटाइल और से टाइल नेचर ऑफ कार्बन के करना बात करें कि इसका नेचर वर्सेटाइल क्यूं है तो because of this two properties carbon की यह दो बहुत इंपॉर्टन प्रॉपरिटी है एक है catination at tetravalency catination क्या है carbon can link with carbon atom means of covalent bond to form long chain carbon carbon के साथ जुड़ जुड़ कर कितनी भी लंबी चेन बना सकता है ठीक है आप इस में thousand carbon add कर दीजिए वह अलग compound होगा एक carbon वह अलग compound होगा तो यह बहुत बड़ी चेन्स बना सकता है branch formation कर सकता है ring formation कर सकता है that's why हमारा जो carbon है वह catination property शो करता है ठीक है इसी कौम क्या बोलते है catination और ट्रेट्रा वैलेंसी carbon के आउट्र मोचल में four electron होते हैं जिसकी वज़े से carbon other four other four atoms के साथ bond बनाकर अलग-अलग compounds form करता है covalent compound have low melting and boiling point due to weak intermolecular force and are generally poor conductor of electricity दूसरा क्या है कि इसका melting and boiling point low होता है इसलिए यह bad conductor होते है और वैसे भी हम देख सकते हैं कि एक non-metal है ठीक है वैसे भी हम देख सकते हैं कि एक non-metal है तो यह वीक होगा और यह एक कंड़क्ट नहीं करेगा इसके बद आपको यहां पर एक डॉट इस्ट्रॉक्शल दिखाय हाइड्रोजन इनके electron share करके इस तरीके से अपना configuration फिल करेंगे यहां पर oxygen किस तरीके से ओटू किस तरीके से शेयर करके इसका डॉट इस्ट्रॉक्शल दिखाया है ऑक सीजन के आउटमोश शेल में 6 electrons होते हैं तो यह किस तरीके से 2 electron की sharing करते हैं इसी तरह नाइट्रोजन ह यह तीन electron की sharing करके अपना उटमोश शेल जो है फिल करते हैं अब यहां पर आपको seven questions दिये हैं लेटस प्रेक्टिस में एक एक करके सभी questions को solve कर लेते हैं जल्दी से first question में बोला है covalent compound generally don't conduct electricity this is because covalent compound do not have charged particles capable of transporting electrons क्योंकि यहां पर free electrons free particles नहीं होते जो electron को charge कर सके जिसे हमने आइनिक बॉन्ड में देखा है कि वहां free particles होते हैं यहां पर क्या है जितने भी electron है वो सब busy हो जाते हैं shared करने में तो कोई भी free particle नहीं होता आयन्स नहीं होते जिसकी वज़े से यह electricity conduct नहीं करता है how does carbon attain noble gas configuration तो noble gas मतलब कि वह अपना out of most shell कैसे fill करते हैं तो उसके लिए अभी हमने पढ़ा था carbon has four electron its valence cell out of most shell में इसके चार electron होते हैं so it can neither accept nor lose four electron on way to complete octet is by sharing of electron तो यह electron share करके ही अपना octet fill करते हैं so carbon form a covalent bond to complete its octet यह covalent bond बनाते हैं अपना octet complete करने के या फिर tetravalency के बारे में भी आप बोल सकते हैं थार्ड में बोला है ड्रॉण इलेक्ट्रों डॉट इस्ट्रक्चर ओफ वाटर मॉलीक्यूज वाटर का फॉर्मला क्या होता है अप सभी जानते हैं हैं 매ग युल्च इस दिख बार्ण फिर फैरता है और भी त contributes अज़ेशन तो दोगहिए थो यह मनें दिखा画ें नोवापन दिखाया-वार्ण यह फिल हो जाएगा और यह क्या कऱोट इसलिक्टों बनेगा ऐच्टू ओथर मॉलीक्वर का वाइश करव ऑन टेट्रावलेलेंट क्य 스ubве फोर ओर इलेक्टों एन्टरींटी फॉर इलेक्रो fins इसकहां ओट्रामोस सोने फोर इलेक्टों भी डस्कार्वन एक्टम फोर मपाउन्ट्र재 कारवन लाज नंबर ऑफ कंपाउंट्स क्यों बनाता है कार्बन कें लिंक विद कार्बन एटम बाइन ओफ कोविलेंट बॉन्ट तो फॉर्म लॉंग चेन ब्रांच्ट चेन अंद प्रोजिंग रिंग कंपाउंट दू प्रोपर्टी ओफ कैटिनेशन एंट टेट्रा वेलेंशी तो इतर सकते हैं के ज tit बॉन अवेम मिल्टीपल स्टैबल बॉंड इन पर बोहुत सारे स्टेवल बॉंड बनाता पता तक यि कार्बन जो है वह हैई ड्रोजन चे साथ पोन बांट बना सकता है कि ओ सीज़ं के साथ ने इसके बहुत सारे इसमींटको क्इंट पाउंट्स तो यह आपके एंसर हो जाते हैं यहां से भी आप कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा टेली ग्राम का वहां से भी जाकर सारे स्वल्यूशन कर सकते हैं सो यहां पर कंप्लिट होती है हमारी वर्क्शेट नमबर 80 वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें